हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PROFIT STUDY में। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं रेलवे अप्रेंटिसशिप 2023 के अंतर्गत अगर बात करें तो जो आपका ईस्टर्न रेलवे का नोटिफिकेशन जारी किया गया था 22-23 सेशन का, जिसमें टोटल पोस्ट का बात करें तो 3115 पोस्ट पे इसका नोटिफिकेशन आया था। और लगभग यहाँ पे 6 से 7 महीने के बाद इसका एक एक करके सभी डिवीजन का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का Merit list जारी हो गया है। जी हाँ, सातों यूनिट का आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का Merit list जारी हो गया है, जिसमें अगर बात करें तो Jamalpur, Asansol, Malda सबसे पहले इसका Merit list आया। उसके बाद आपका Sealdah और Kanchrapara का आया, जिसका आपका 2 जून से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन शुरू होगा। और आपका कल के डेट में हावड़ा और लिलुआ का भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग Merit list पब्लिक कर दिया गया। अब इसमें एक कॉमन क्वेश्चन देखने को आ रहा, या फिर बोलिए कि ये रेलवे का गड़बड़ी है या फिर क्या है, अभी तक इसके रिगार्डिंग कुछ भी खुलासा नहीं हो पाया है, इसीलिए कुछ भी बोलना उचित नहीं होगा जब तक इसके रिगार्डिंग कोई भी प्रूफ ना हो। स्टूडेंट का यहाँ पे कहना है कि किसी का 5 यूनिट में सिलेक्शन हो जा रहा, किसी कैंडिडेट का 4 यूनिट में सिलेक्शन हो जा रहा, किसी कैंडिडेट का 2 यूनिट में सिलेक्शन हो जा रहा, पर किसी कैंडिडेट का, बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे भी हैं जिसका एक भी यूनिट में सिलेक्शन नहीं हो पा रहा। जो Cut-Off का बात करें उससे ज़्यादा Cut-Off आ रहा, फिर भी ऐसा क्यों? तो आज की इस वीडियो में फुल डिटेल से कवर करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। उससे पहले जो लोग भी चैनल पर फर्स्ट टाइम आए, सब्सक्राइब नहीं किए, सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दीजिएगा ताकि रेलवे का पल पल का अपडेट आप सभी को मिलती रहे। डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिलता है, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। छोटे मोटे अपडेट पीडीएफ वगैरह कंटिन्यू आपको वहाँ पर भी देखने को मिलते रहते हैं। इसके साथ साथ हम आपको Cut-Off भी देखेंगे, कुछ हम ट्रेड का Cut-Off आपको बताएंगे, जो जो यहाँ पे ट्रेड का Cut-Off अवेलेबल हो पाया, कैटेगरी का अवेलेबल हो पाया, वो सभी चीज़ आप लोगों के साथ शेयर किया जाएगा। ठीक है, तो चलिए सीधे चलते हैं इसके ऑफिशियल Merit list पे। अब देखिए यहाँ पे ध्यान से सुनिए और समझने का कोशिश करिए। सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का Merit list जारी हो गया और जिसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट हो गया, जैसे Jamalpur, Asansol और Malda, इन तीनों यूनिट का आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गया है कंप्लीट। अब देखिए जब इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का Merit list आया तो जिसका भी सिलेक्शन Jamalpur, Asansol, Malda में नहीं हो पाया था, वो सभी कैंडिडेट यही सोच रहे थे कि इसमें बहुत ज़्यादा Cut-Off गया, और रियली में बहुत ज़्यादा Cut-Off गया। तो सभी कैंडिडेट का यही कहना था कि चलो Jamalpur, Asansol, Malda में नहीं हुआ तो हमारा जो चार जो आपका रिमेनिंग बच रहा है यूनिट, उसमें मेरा सिलेक्शन तो 100% हो जाएगा। उसके बाद उसके बाद आपका क्या होता है कि आपका Kanchrapara और आपका Sealdah का Merit list आता है, ठीक है, जिसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन 2 तारीख से शुरू हो रहा। जितने भी कैंडिडेट कॉल लेटर डाउनलोड नहीं किए कर लीजिएगा, 2 तारीख के बाद आपका कॉल लेटर डाउनलोड नहीं होगा। कॉल लेटर डाउनलोड नहीं होगा तो आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में फिर आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा।
तो जब आपका Kanchrapara और Sealdah का आता है तो भी बहुत सारे स्टूडेंट को झटका लगता है। झटका ये लगता है कि जिसका Jamalpur, Asansol, Malda में हुआ था, उन्हीं कैंडिडेट का, बहुत सारे कैंडिडेट का आपका रोल नंबर फिर से रिपीट किया गया Kanchrapara और Sealdah में, ठीक है। तो जितने कैंडिडेट का नहीं हुआ, कुछ एक्स्ट्रा कैंडिडेट का हुआ भी, कुछ का नहीं हुआ। तो एक लास्ट उम्मीद लगा के बैठे थे कि आपका हावड़ा और लिलुआ का आएगा, उसमें तो हमारा सिलेक्शन हो जाना चाहिए, क्योंकि हमारा वेल्डर से 90% बन रहा, वेल्डर से 85 बन रहा, फीटर से 90 बन रहा, 85 बन रहा, इलेक्ट्रीशियन से 90 बन रहा। और क्या होता है कि जैसे ही आपका हावड़ा और लिलुआ का Merit list जारी होता है, इन सभी का जो उम्मीद है उस पर पानी फिर जाता है। क्यों? क्योंकि 90% होने के बावजूद भी इनका हावड़ा और लिलुआ में सिलेक्शन नहीं हो पाता है। तो सोचिए, जिसमें आपका Jamalpur, Asansol, Malda में जिसका सिलेक्शन हुआ, Kanchrapara, Sealdah में भी सेम रोल नंबर आपको सेम कैंडिडेट का सिलेक्शन किया गया। उसी तरह जब और आपका हावड़ा और लिलुआ में भी सेम कैंडिडेट को यहाँ पे शॉर्टलिस्टेड किया गया। तो रेलवे से यहाँ पे एक ही सवाल है कि जब आपको पता है कि इन सभी कैंडिडेट का Jamalpur, Asansol, Malda में सिलेक्शन हो गया है, तो फिर उसी रोल नंबर को क्यों रिपीट किया जा रहा है Kanchrapara और Sealdah में? उस रोल नंबर की जगह पे उन सभी कैंडिडेट को शॉर्टलिस्टेड किया जाए जिसका Cutoff कम है, जिसका सिलेक्शन Jamalpur, Asansol, Malda में नहीं हुआ था। चलिए, Kanchrapara, Sealdah तक भी तो बात समझ में आता है, ठीक है। उसके बाद जब आपका हावड़ा और लिलुआ का Merit list जारी हुआ तो सेम प्रोसेस देखने को मिला कि जिसका Kanchrapara Sealdah में नाम है उसका आपका हावड़ा और लिलुआ में भी नाम है। तो एक ही यहाँ पे जो गलती है वो रेलवे के द्वारा हो रहा कि जिसका सिलेक्शन एक जगह हो जा रहा है, ठीक है, उन सभी कैंडिडेट को वहीं पे स्टॉप कर देना चाहिए। आप देखिए ये जो पूरा प्रोसेस है वो आखिर हो क्यों रहा वो हम आपको बताते हैं, ठीक है। देखिए, जब आपका फॉर्म आता है Eastern Railway का, Eastern Railway में ही ऐसा आपको नियम देखने को मिलता है, बाकी डिवीजन में ऐसा नियम नहीं है। और सबसे जो खराब नियम आप बोल लीजिए Eastern Railway का ये है कि आपका सेकंड Merit list जारी नहीं होता है। इसी में बहुत सारे कैंडिडेट यहाँ पर रिजेक्ट हो जाते हैं। सेकंड Merit list ही नहीं आता है, जो आएगा फर्स्ट लिस्ट में ही आएगा, ठीक है। अब बात करते हैं कि ये पूरा जो Cutoff है वो डिसाइड कैसे हो रहा कि किसको आपको कितने कितने Merit list में शामिल करना है। जब फॉर्म आता है तो वहां पे आपको क्या बोला जाता है कि यूनिट प्रेफरेंस डालने के लिए, ठीक है, यूनिट प्रेफरेंस आप डालिए कि आप कहां कहां ट्रेनिंग करना चाहते हैं। तो वहां पे क्या होता है, सभी कैंडिडेट डालते हैं, कोई आपका 3 यूनिट को डाल दिया, कोई आपका 4 यूनिट को प्रेफरेंस में डाल दिया, कोई ऐसे भी होते हैं जो 6-6 को भी डाल देते हैं। तो हम यहाँ पर सपोज मान के चलते हैं कि हम 4 यूनिट को ही लेते हैं। जैसे आपका Jamalpur ले लिए, Asansol ले लिए, ठीक है, उसके बाद आपका यहाँ पे Sealdah ले लिए और यहाँ पे हावड़ा ले लिए। मान लीजिए हम लोगों ने 4 यूनिट को सेलेक्ट किया, ठीक है, इन चारों यूनिट को हमने सेलेक्ट किया फॉर्म अप्लाई करते टाइम, और हमारा ट्रेड है फीटर। हम सिर्फ समझाने के लिए बोल रहे हैं ताकि जिसका सिलेक्शन नहीं हो पाया, जो सभी छात्र यहाँ पे बहुत गुस्से में है कि हमारा सिलेक्शन क्यों नहीं हो पाया, उसके बाद हम आपको Cutoff के बारे में बताएंगे, ठीक है। थोड़ा सा वीडियो लंबा हो जाएगा पर आप लोग ध्यान एंड तक बने रहेंगे तो सारा इन्फॉर्मेशन डाउट आपका क्लियर हो जाएगा। तो Jamalpur, Asansol, Sealdah और हावड़ा, ये चार यूनिट हम एग्जाम्पल के लिए लिए और एक कैंडिडेट है जो आपका फीटर ट्रेड से बिलोंग करता है और उसका ओवरऑल परसेंटेज आपका बन रहा है 85, ठीक है, ध्यान से सुनिए, 85 बन रहा है टेंथ प्लस आईटीआई को मिलाने के बाद एवरेज परसेंट फीटर से आईटीआई का आपका 85% निकला, ठीक है। तो उसके बाद क्या होता है कि चारों यूनिट का कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई कर दिए। अब जब Merit list बनता है तो क्या होता है कि आपका Jamalpur, Asansol, Malda, इसका जो Merit list प्रीपेड होगा Jamalpur वर्कशॉप करेगा, ठीक है। उसी तरह आपका Kanchrapara और Sealdah का जो Merit list बनेगा वो आपका, आपका Kanchrapara वर्कशॉप में प्रीपेड होगा, ठीक है। उसी तरह आपका हावड़ा और लिलुआ का जो Merit list बनेगा वो आपका हावड़ा में प्रिपेयर्ड होगा। मतलब Merit list अलग अलग डिपार्टमेंट यहाँ पे प्रिपेयर करता है। तो वो डिपार्टमेंट क्या देखता है कि मान लीजिए इसका 85 है और यहाँ पे Jamalpur में आपका Cutoff गया 84, फीटर का 84 Cutoff गया, हम एग्जांपल बता रहे हैं, ठीक है, 84 गया। तो क्या होता है कि इस कैंडिडेट का आराम से आपका Jamalpur के डीवी में Merit list में नाम आ जाता है, ठीक है। उसके बाद जब आपका Asansol का Merit list प्रिपेयर्ड होता है उसमें क्या होता है कि सेम कैंडिडेट को यहाँ पे छांट दिया जाता है। क्यों? क्योंकि आपका Jamalpur, Asansol, Malda का जो Merit list है वो सेम एक ही यूनिट बनाता है, ठीक है। अब आते हैं हम नेक्स्ट यूनिट में, Kanchrapara, Sealdah. Kanchrapara और Sealdah में आपका क्या होता है कि जो Merit list बनेगा वो आपका Sealdah डिवीजन की तरफ से बनेगा या फिर Kanchrapara वर्कशॉप की तरफ से बनेगा, दोनों का Merit list एक ही जगह बनता है। तो जब आपने डिपार्टमेंट के जो अधिकारी Merit list बना रहे उन्होंने देखा कि यहाँ पे फीटर का जो Cutoff है आपका मान लीजिए 83 जा रहा है Sealdah में, ठीक है, तो 83 जा रहा तो वो क्या करते हैं कि इस कैंडिडेट को फिर से आपका Sealdah डिवीजन में सिलेक्शन दे देते हैं। उनको तो ये नहीं पता है कि उनको Jamalpur में आपका पहले से नाम आ गया है या फिर Asansol में आ गया है, उनको ये इस बात का जानकारी नहीं होता है, ठीक है। वो अपना Merit list बना रहे तो उनको Sealdah में आपको फिर से इनका Merit list में नाम आ गया, ठीक है, दो यूनिट में Merit list में नाम आ गया एक ही छात्र का। बाकी क्या होता है कि जो इससे कम है वहां तक अगर Cutoff क्वालिफाई कर लेते हैं कैंडिडेट तो उनका नाम दे दिया जाता है, और जो Cutoff क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं उनका नाम नहीं दिया जाता है। अब आते हैं हावड़ा और Liluah में लास्ट Merit list में। तो हावड़ा और Liluah का Merit list आपका डीआरएम ऑफिस हावड़ा से तैयार किया जाता है, हावड़ा और Liluah दोनों का। इसमें क्या होता है कि हावड़ा Liluah से जो भी प्रेफरेंस डालते हैं उनका लिस्ट उनके पास चला जाता है, और सेम प्रोसेस को, जो प्रोसेस यहाँ से यहाँ तक आया उसी सेम प्रोसेस का हावड़ा और Liluah में भी फॉलो किया जाता है और उसी तरह Merit list बनाया जाता है। इससे क्या होता है कि एक ही कैंडिडेट का नाम बार बार यहाँ पे रिपीट होता है, बल्कि डिपार्टमेंट का ये होना चाहिए कि जो कैंडिडेट का एक बार नाम आ गया है लिस्ट में उसका नाम दोबारा यहाँ पे जारी ना किया जाए। उसके बदले क्या होता है कि आप जो भी जिसका कम परसेंटेज बन रहा है टेंथ प्लस आईटीआई मिलाकर, उसको मौका देना चाहिए ताकि उन सभी का भी सिलेक्शन हो पाए और वो भी फाइनली सफल रूप से रेलवे से अप्रेंटिसशिप कर पाए। I hope जो जानकारी आपको दिया, जो मैंने आपने आपको समझाने का प्रयास किया, वो आप सभी को अच्छे से समझ में आ गया होगा। ठीक है, सबका Merit list अलग अलग जगह प्रिपेयर्ड होता है, एक जगह प्रिपेयर्ड नहीं होता। आप ही सोचो अगर एक जगह प्रिपेयर्ड होता तो सातों यूनिट का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का Merit list एक साथ जारी होता, ना कि अलग अलग डेटेज में। ठीक है, अब बात करते हैं कि जो आपका यहाँ पे हावड़ा और लीलुआ का जो Cutoff गया है, इसी वीडियो में हम कवर करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में नहीं, इसी वीडियो में देखते हैं जो अभी जानकारी मिल पाए। फिर अब जो फर्दर इंफॉर्मेशन स्टूडेंट के द्वारा मिलेगा तो फिर हम नेक्स्ट वीडियो में भी डिटेल करेंगे। ठीक है, बात करते हैं हावड़ा और लिलुआ में तो Cutoff देखिए, अगर हम बात करें हावड़ा के अंतर्गत वेल्डर का जो Cutoff गया है, ठीक है, वो आपका 83% गया है ओबीसी के अंतर्गत। अब मुझे पता है बहुत सारे स्टूडेंट बोलेंगे हमारा तो 84 था, हमारा तो 85 था, फिर हमारा सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ। ठीक है, ये जो प्रॉब्लम है बहुत पहले से चलते आ रहा है, Jamalpur में भी ये प्रॉब्लम देखने को मिला कि हमारा आपका यहाँ पे मेरिट गया 80, हमारा परसेंटेज है 85, फिर भी हमारा सिलेक्शन नहीं हुआ, क्या कारण हो सकता है इसका। ठीक है, तो बाकी फाइनल Merit list आएगा ना तो उसमें आपको पूरा डिटेल से क्लियर मिलेगा कि क्या प्रॉब्लम था क्या नहीं। थोड़ा सा वेट करिए, फिर भी हम इसके ऊपर फटाफट करके आरटीआई लगा देते हैं और आरटीआई का जब लगाएंगे तो आपको वीडियो भी प्रोवाइड कर देंगे कि क्या क्या प्रॉब्लम उनसे यहाँ पे मांगा गया है, जो भी आपका यहाँ पे समस्या। बाकी देखिए जिसका सिलेक्शन हुआ है या फिर जिसका सिलेक्शन नहीं भी हुआ है, वो सभी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप ये लिखिएगा आप कौन से यूनिट में आपका सिलेक्शन हुआ, कितना परसेंटेज था और ट्रेड कौन सा था, ये तीन चीज जरूर मेंशन करिएगा। रिक्वेस्ट है हमारा हम्बल आपसे, ताकि Cutoff के ऊपर एक डिटेल से एनालिसिस करने के बाद आपको वीडियो प्रोवाइड किया जा सके। तो चलिए आज के लिए इतना ही। पल पल का अपडेट पाने के लिए अगर सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने का कोई पैसा नहीं लगता है, जो आपको बिल, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। इससे क्या होता है कि लेटेस्ट इंफॉर्मेशन आप सभी को मिलते रहता है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।